समझ नहीं आता है तो फूड इंस्पेक्टर साहब अभी तुझे बताएंगे, ठीक है?
चलो।
लाइसेंस बनवा।
Hello everyone, very good afternoon. Welcome to Agriculture Adda247. Agriculture Adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी बच्चों का मैं Heena Naithani बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो गाइज आज हमारी जुनून की <clears throat> अगेन जुनून की क्लास है, ठीक है। तो चलो बच्चों जल्दी से आ, हम लोग आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। वेरी गुड नून, एक minute, very good noon Munish Babu, uh, Hansa, Shivi Pathak, very good noon guys, welcome in the session. Shiv, हाँ जी, पुलकित, शिवम, सारे बच्चे आ गए। चलो very nice guys, very happy to see you in the session. Very good morning Shivam. अच्छा क्रिप्को वाले बच्चे भी आए, गुड मॉर्निंग नहीं बेटा, वेरी गुड नून। हाँ जी, सुरुचि भी आ गई है सेशन में। चलो very good noon guys, very good noon. चलो जल्दी से हमारी आज की क्लास स्टार्ट करते हैं हमेशा की तरह, लेकिन इससे पहले आप सभी बच्चों को क्या करना है, agriculture adda247 के चैनल को सब्सक्राइब करना है। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक, वो सारे के सारे बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे अगर आपको मेरी क्लास अच्छी लगती है। दूसरा, बाकी फैकल्टीज की भी अच्छी अच्छी क्लासेस आप तक पहुंच सके, और साथ ही साथ बेटा अड्डा 24/7 के मोबाइल एप्लीकेशन को भी आपको डाउनलोड करना है। हाँ जी, हंसा कह रही हेलो गाइस, चलो हंसा को फटाफट से रिस्पॉन्स भी कर दो। हाँ जी, very good afternoon Geeta, welcome in the session. तो चलिए गाइस जल्दी से स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास, लेकिन उससे पहले ऐप को ज़रूर से डाउनलोड कर लीजिए ताकि बच्चों एप्लीकेशन में जो आपकी इंपॉर्टेंट, जो आपको लाइक कुछ इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स वगैरह मिलते हैं या फिर जो आपको क्विजेस के क्वेश्चंस मिलते हैं उनको भी आप सॉल्व कर पाओ, ठीक है। तो very good afternoon Akhil Dhawan, welcome in the session. तो मेरे सारे बच्चे ऐड हो चुके हैं। बाकी बच्चों सेशन को शेयर और लाइक भी जरूर कर दीजिए। मैम एंटोमोलॉजी भी समझा दीजिए यार, एंटोमोलॉजी आपको प्रतिभा मैम समझाएंगी, ठीक है। मेरे पास सिर्फ और सिर्फ plant pathology का पोर्शन है, ठीक है। मैम आपको अभी भी याद है ना? अरे बिल्कुल बिल्कुल यार, क्रिप्को वाले हैं बिल्कुल, अपने क्रिप्को वाले बच्चों को तो मैं बिल्कुल नहीं भूल सकती, बहुत प्यारे बच्चे हैं सारे। हाँ जी, हेलो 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 गाइस। तो चलो जल्दी से हमारी आज की क्लास स्टार्ट करते हैं बच्चों। आज के क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा अच्छे और खास क्वेश्चन है, फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर कर दो मेरे बच्चों। हाँ जी, वेरी गुड आफ्टरनून, सोनम भी आ गई हैं। चलो Which one of the following disease shows the symptom up and down appearance? तो मेरे बच्चों आप लोगों को ये बताना है कि कौन सी डिजीज में आपको अप एंड डाउन सिम्टम दिखाई देता है। ऐसी कौन सी डिजीज होती है प्लांट की जिसमें हमें अप एंड डाउन डिजीज, अ, जो है वो हमें अप एंड डाउन सिम्टम देखने को मिलता है। यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग ऊपर से नीचे दिखने के लक्षण दिखाता है, ऊपर से नीचे अप एंड डाउन। तो रेटॉन स्टंटिंग होगा या फिर बार्ले येलो ड्वार्फ होगा, क्राउन होगा या क्राउन गॉल होगा या नन ऑफ दीज होगा। वेरी गुड आफ्टरनून मैम, आपसे पढ़ना है बेटा, आप एक बार मैम की क्लास चली जाइएगा क्योंकि सब्जेक्ट ना स्पेसिफिक होते हैं, ठीक है। आई विल ट्राई कि उसमें कुछ चीज़ें हैं ऐसी जैसे वेक्टर्स वगैरह हैं तो वो डेफिनेटली मैं कवर करूंगी, बट एक बार आप मैम की क्लास में जाइएगा, देखिएगा, मैम भी बहुत अच्छा पढ़ाती है, फिर उसके बाद आपको कोई शिकायत नहीं रहेगी, ठीक है। हाँ जी, ओके, शिवम, हंसा, सोनम, सुरुचि, पुलकित, अखिल, सारे बच्चे आंसर कर रहे हैं, वेरी गुड वेरी गुड, सारे बच्चे आंसर कर रहे हैं, ए आंसर होगा, सी आंसर होगा, ओके। आ, बच्चों बहुत सारे आंसर्स आ रहे हैं, ए और सी दोनों में बच्चे आंसर कर रहे हैं। तो बेटा इसमें on stunting of sugar cane, ठीक है। तो देखो बच्चों अप एंड डाउन सिम्टम्स जो हम देखते हैं रेटॉन स्टंटिंग में हम जनरली ये सिम्टम्स देखते हैं, ठीक है बच्चों। अच्छा एक और चीज बेटा, रेटॉन स्टंटिंग जो ये डिजीज है इसको इंडिया में पहली बार एस जे चिल्टन, एक थे एस जे चिल्टन, ये भी एक प्लांट पैथोलॉजिस्ट थे, एस जे चिल्टन, इन्होंने सबसे पहली बार इंडिया में इसके बारे में बताया था। बच्चों देखो मैं हमेशा कहती हूँ बेटा कि जब भी आप मेरी क्लास में आओ ना, हमेशा कॉपी और पेन लेकर के आओ, क्योंकि अगर आप कॉपी और पेन लेकर के नहीं आओगे तो जो मैं क्वेश्चन से रिलेटेड आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें बताती हूँ वो आपको कैसे पता चलेंगी, उनको आप भूल जाओगे, ठीक है। तो इसलिए जब भी आप क्लास में आओ बेटा कॉपी और पेन लेकर के ज़रूर बैठो, ठीक है। तो अपना कॉपी और पेन लेकर के बैठ जाओ। हाँ, क्लेवीबैक्टर जाइली बिल्कुल सही बताया है, क्लेवीबैक्टर जाइली, ठीक है। या फिर इसको लिफ्सोनिया जाइली भी आप बोलते हो, इसके लिए कॉजल ऑर्गेनिज्म जो है लिफ्सोनिया जाइली भी आप बोल सकते हो। इसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है बेटा क्लेवीबैक्टर जाइली या लिफ्सोनिया जाइली भी आप इसको बोलते हो। हाँ, एस एच या एस जे चिल्टन या एस एच चिल्टन आप इसको बोल सकते हो, है ना। हाँ, लेकर बैठे हो, चलो very good very good very good. Shivi तो कॉपी लेकर के बैठी है, वेरी गुड। अब बेटा इसमें क्या होता है बेसिकली, इसमें आपकी प्लांट्स की यूनिफॉर्म हाइट नहीं होती है। ये डिजीज जब भी प्लांट्स में होती है ना तो उन प्लांट्स में यूनिफॉर्म हाइट नहीं देखी जाती है, ठीक है। तो जैसे जनरली हम शुगर केन में देखते हैं ना, एक जैसी हाइट होती है सारे प्लांट्स की, इसमें आपको यूनिफॉर्म हाइट यानी कि एक जैसी हाइट देखने को नहीं मिलेगी। दूसरा, इस इन्फेक्शन में क्या होता है बच्चों, <clears throat> इस इन्फेक्शन में आपको अप एंड डाउन सिम्टम दिखाई देंगे, अप एंड डाउन सिम्टम यहाँ पर आपको दिखाई देंगे, ठीक है। और इसके अलावा बच्चों इस इन्फेक्शन में आपको ये इस इन्फेक्शन में आपको जनरली जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है वो कौन सा मिलेगा? जाइली मिलेगा, लिप्सोनिया या फिर क्लेवीबैक्टर जाइली, ये इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म हो जाएगा। Very good afternoon Jyoti, welcome in the session बेटा। तो ये आपका हो गया राइट आंसर। चलो आगे चलते हैं, अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन, हाँ ये इसका सिम्टम भी देख लो, ये कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। अरे यार हट हट गया ये अपने आप ही। देखो कुछ इस तरीके से ये दिखाई देता है बेटा, जैसा आप इसको यहाँ पर देख सकते हो बीच बीच में, ठीक है, रॉटिंग हो जाती है, खराब हो जाता है। चलो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। Sugar cane, <clears throat> sugar cane mildew disease is prevalent in which of the following soil? गन्ना डाउनी मिड्यू रोग किसमें, किस मिट्टी में प्रचलित है? Calcium deficient, zinc deficient, copper या फिर none of the above. Right answer क्या होगा? मैम आपकी दस बजे वाली क्लास क्यों नहीं लग रही है ज्योति बेटा? टेन ओ क्लॉक वाली जो आपकी क्लास है वो ऑलमोस्ट हो चुकी है, ठीक है। तो उसमें बेटा अब मैं बस आप लोगों को डाउट सेशन में जो कुछ चीज़ें हैं जैसे सीरियल्स की डिजीज़ हो गई, कुछ और डिजीज़ हो गई, वो सारी मैं आपको डाउट सेशन में करवाऊंगी उसमें, क्योंकि मैं आपके कुछ डाउट सेशन भी दूंगी। अच्छा पीपीटी अच्छा बना है, थैंक यू सो मच। चलो अब बता दो बेटा, <clears throat> हाँ आप लोगों को क्लास अच्छी लगनी चाहिए, है ना। चलो अब बता दो बेटा, शिवम सिंह का आंसर आया है सी, ठीक है। अखिल धवन का आंसर आया है बी, ओके ठीक है। बाकी बच्चे भी आंसर दो बेटा, बाकी बच्चे भी बताओ राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर, फटाफट से बता दो बच्चों। <clears throat> हम्म, यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? हम्म, एक मिनट, ओके। हम्म, हाँ तो बेटा यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ओके सी सी सी। ज्यादातर बच्चे कह रहे हैं सी होगा। Copper deficient, copper copper deficient soil. Akash Maurya, Suruchi, Priya, Neha, Pulkit, ये बच्चे कह रहे हैं कि ए आंसर होगा। अच्छा कुछ बच्चे सी भी कह रहे हैं, कुछ बच्चे ए भी आंसर कर रहे हैं। देख लेते हैं बेटा, sugar cane downy mildew disease जो है ये जिंक डेफिशिएंट सॉइल में होता है, तो बेटा बी आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। देखो कुछ इन्फेक्शंस ऐसे होते हैं बेटा, कुछ पैथोजेंस के लिए कुछ न्यूट्रिएंट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और कुछ पैथोजेंस ऐसे होते हैं जो उन पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट्स पे ग्रो नहीं करते। तो जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखें बेटा, तो ऐसी सॉइल जिसमें जिंक की डेफिशिएंसी होती है, यानी कि जिसमें जिंक की कमी होती है, कैल्शियम नहीं होगा बेटा, यहाँ पर कैल्शियम आंसर में नहीं होगा, जिंक आंसर में होगा, ठीक है। तो ऐसी सॉइल जिसमें जनरली जिंक की डेफिशिएंसी होती है, यानी कि जिंक की अवेलेबिलिटी कम होती है, तो ऐसी सॉइल में जनरली हम शुगर केन डाउनी मिड्यू का डिजीज देखते हैं, ठीक है। डाउनी मिड्यू का डिजीज आपको पता है कि ये पैथोजन से होता है, ठीक है। डाउनी मिड्यू क्या है? पैथोजन से होने वाला इन्फेक्शन है, यानी कि ये एक टाइप का फंगल इन्फेक्शन है बेटा। कैसा इन्फेक्शन है? फंगल इन्फेक्शन है, यानी कि कवक के द्वारा होने वाला रोग है, ठीक है। और इस रोग के लिए बेटा, इस रोग के लिए अगर मिट्टी में जिंक की कमी है, यानी कि सॉइल में अगर जिंक की डेफिशिएंसी होती है बेटा, तो बेसिकली वो इन्फेक्शन आपका बहुत ज़्यादा सीवियर हो जाता है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो शुगर केन का जो ये डिजीज़ है, ठीक है, शुगर केन का जो ये डिजीज़ होता है बेटा, ये बहुत ज़्यादा सीवियर होता है और ये जिंक डेफिशिएंट सॉइल में आपको देखने को मिलता है, ठीक है बच्चों। चलो अब आगे चलते हैं बेटा।
हाँ ये देखो, ये डाउनी मिल्ड्यू जो है इसमें कुछ इस टाइप के सिम्टम होते हैं, ये देख रहे हो, ये इस टाइप के सिम्टम्स आपको लीव्स पर दिखाई देते हैं, देख रहे हो लीव्स पर कुछ इस टाइप के सिम्टम्स दिखाई देते हैं, ठीक है। तो चलो बच्चों अब आगे चलते हैं। हाँ खैरा डिजीज भी होती है। चलो अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। Karnal bunt of wheat is which type of infection? Karnal bunt of wheat किस टाइप का इन्फेक्शन है? मोनोसाइक्लिक, मैक्रोसाइक्लिक, ऑटोसियस और हिट्रोसियस। जल्दी से बता दो बच्चों राइट आंसर क्या होगा। सबका रॉन्ग है मुझे छोड़ करके, अखिल कह रहा है बस अखिल का सही है बाकी सबका गलत है। अच्छा ऐसा है क्या? हाँ सेकेरम ऑफिसिनेलिस, बिल्कुल बिल्कुल, बोटानिकल नेम भी बता रहे हो, वेरी नाइस। अब बता दो बेटा करनाल बंट जो वीट में होता है ये किस टाइप का इन्फेक्शन है? मुझे पता था कॉजल ऑर्गेनिज्म तो तुम लोग बड़ी जल्दी बता दोगे, इंटेलिजेंट तो हो ही सारे बच्चे। हाँ अब ये बताओ कि ये मैक्रोसाइक्लिक होगा या फिर माइक्रोसाइक्लिक होगा, जल्दी से बता दो बच्चों राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर, किस टाइप का इन्फेक्शन होगा बेटा, ये मैक्रोसाइक्लिक होगा या फिर माइक्रोसाइक्लिक होगा, बता दो बच्चों। करनाल बंट ऑफ वीट किस टाइप का इन्फेक्शन है बेटा, ये मैक्रोसाइक्लिक होगा या फिर माइक्रोसाइक्लिक होगा? हम्म करना, ये सोनम कह रही है सी आंसर होगा, शिवम का भी आंसर आया है सी होगा। ओके बाकी बच्चे क्यों नहीं बता रहे बेटा, बाकी बच्चे बताएँगे इसका राइट आंसर क्या होगा। Karnal bunt of wheat, okay Karnal bunt of wheat, okay हाँ करनाल बंट ऑटोसियस होगा, ऑटोसियस दिवाकर कह रहे हैं ऑटोसियस होगा। ओके पुलकित का भी आंसर आया है बी, सुनीता का भी आंसर आया है ए, नीलम, नीलम बड़े दिनों बाद सेशन में आई है, बी आंसर करिए। ओके तो बेटा नहीं, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, देखो ये जो इन्फेक्शन है बेसिकली, ये इन्फेक्शन जब आप देखोगे तो ये मोनोसाइक्लिक इन्फेक्शन है, यानी कि एक ही साइकिल में अपना इन्फेक्शन कंप्लीट कर लेता है। ऑटोशियस नहीं होगा, मैक्रोसाइक्लिक नहीं होगा, साथ ही साथ हेट्रोसियस और ऑटोसियस भी नहीं होगा, ठीक है बेटा। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका मोनोसाइक्लिक। मोनोसाइक्लिक क्यों होगा बच्चों? मोनोसाइक्लिक इसलिए होगा क्योंकि एक ही टाइम पे अपनी साइकिल रिपीट, अपनी साइकिल कंप्लीट कर लेता है, इसको किसी और होस्ट की भी जरूरत नहीं पड़ती, that's why this is monocyclic, monocyclic हो जाएगा, ठीक है। हाँ चलो अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखो बेटा इसमें क्या होता है, अच्छा मुझे फटाफट से ये बता दो इसके लिए कॉजल ऑर्गेनिज्म कौन सा होगा बेटा, कॉजल ऑर्गेनिज्म कौन सा हो जाएगा करनाल बंट के लिए, फटाफट से बता दो करनाल बंट का कॉजल ऑर्गेनिज्म कौन सा हो जाएगा, बताओ जल्दी से। हाँ स्मट भी मोनोसाइक्लिक, हाँ स्मट भी मोनोसाइक्लिक होता है। जैसे रस्ट हम बोलते हैं ना कि रस्ट पॉलीसाइक्लिक होता है, रस्ट के लिए पढ़ते हैं, मैंने क्लास में भी बताया था पिछली क्लास में कि भाई रस्ट पॉलीसाइक्लिक होता है क्योंकि उसमें कुछ स्पोर तो वो खुद में बना लेता है वीट में, और कुछ स्पोर बनाने के लिए उसे बर्बेरिस की जरूरत होती है, होती है ना, तो इसलिए वो क्या होता है पॉलीसाइक्लिक होता है। और यहाँ पर ये क्या हो जाएगा मोनोसाइक्लिक होगा, स्मट भी मोनोसाइक्लिक होता है। कैंसर भी बोलते हैं, वेरी गुड, बिल्कुल सही बोला है, किलर डिजीज या कैंसर भी इसको बोला जाता है, वीट का कैंसर, ठीक है। हाँ no very good very good, Nosoa indica, Nosoa indica, very good, बिल्कुल सही बोला है। हाँ नीलम, एग्रीकल्चर फैक्ट, सरताज, दिवाकर, शिवम, मुन्ना, बिल्कुल सही बताया है बेटा। प्रिया, हाँ बिल्कुल सही बताया है। कॉजल ऑर्गेनिज्म आप सबने नो, नियोसिवा इंडिका होता है और साथ ही साथ बेटा ये मोनोसाइक्लिक टाइप का इन्फेक्शन होता है। इसको बहुत सारे होस्ट की जरूरत नहीं पड़ती है अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। चलो हाँ वेरी गुड। अब आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट इन्फेक्शन, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका brown stripe downy mildew is the infection occurs in a maize was first reported in which of the following. आपको ये बताना है कि ब्राउन, ब्राउन स्ट्राइप, ठीक है, ब्राउन स्ट्राइप डाउनी मिड्यू का जो एक इन्फेक्शन है ये मेज में होता है, तो इस इन्फेक्शन को पहली बार कहाँ पर इसको रिपोर्ट करा गया था? नवसारी, कानपुर, पंतनगर या फिर सूरत में? फटाफट से बताओ बेटा, राइट, हाँ वेरी गुड, हाँ ट्राईमिथाइल अमाइन बिल्कुल। अब बताओ बेटा यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? Black rust, yes, killer disease black rust है और ये कैंसर, वीट का कैंसर हो जाएगी, ठीक है। चलो अब बताओ बेटा, first discovered in Karnal by Meeta. अच्छा अब इसका बताओ, इसको कहाँ डिस्कवर किया था पहली बार? ब्राउन स्ट्राइप डाउनी मिड्यू जो ये मेज का इन्फेक्शन है, इसको पहली बार कहाँ देखा था? सोनम का आंसर आया है सी, ठीक है। पुलकित का आंसर आया है बी, ओके। और यार जितने बच्चे सेशन देख रहे हैं, बच्चों ने लाइक नहीं किया सेशन को, फटाफट से बेटा सेशन को लाइक भी कर लो साथ साथ में, है ना। आ, शिवम का आंसर आया है शायद सी होगा, ओके शायद सी होगा। श्री श्री सैल का आंसर आया है बी, ओके। हंसा का भी आंसर आया, अच्छा तुक्का, अरे तुक्का नहीं लगाओ, तुक्का नहीं लगाओ, कोई बात नहीं, आंसर नहीं आता तो मैं भी बताऊंगी, डोंट वरी। सुरुचि का आंसर है सी, ओके। बेटा ये Junoon Class आपका इसीलिए है कि इसमें आप बहुत सारे क्वेश्चंस करो ताकि आपको plant pathology के बहुत सारे क्वेश्चंस मिले, animal husbandry के बहुत सारे कंसेप्ट विद क्वेश्चंस आपको बहुत अच्छे से मिले, ताकि आप किसी भी एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आप छोड़ो नहीं। यूपी कानपुर, पुलकित का आंसर आया यूपी कानपुर, शिवी का भी आंसर आया है सी, ओके। जितने बच्चे सी आंसर करें बेटा आपका आंसर बिल्कुल सही है, इसका राइट आंसर हो जाएगा पंतनगर। क्या हो जाएगा बेटा? पंतनगर। जो बच्चे राइट आंसर जो आंसर कर रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। तो बेटा brown, brown stripe downy mildew जो ये इन्फेक्शन है, ठीक है, ब्राउन स्ट्रिप डाउनी मिड्यू का जो ये इन्फेक्शन है बेटा, ये इन्फेक्शन आपका मेज का इन्फेक्शन है और इस इन्फेक्शन को पंतनगर में पहली बार रिपोर्ट करा गया था, ठीक है। तो ब्राउन स्ट्राइप जो ये मेज का इन्फेक्शन है बेटा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फेक्शन है, ठीक है। चलो अब ये सबको पता चल गया, ठीक है, ये आपने अच्छे से देख लिया इस इन्फेक्शन को। अब इस इन्फेक्शन को बेटा इंडिया की जो पहली एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी वहां पर देखा गया था, ठीक है। चलो आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट पर चलते हैं। ये आपका ब्राउन स्टेप डाउनी मिड्यू का इन्फेक्शन है मेज का, इसको आप एक बार देख करके आइडेंटिफाई कर लो, ठीक है, इसको आप देख करके आइडेंटिफाई कर लो। शिवम कह रहे हैं सी वालों कंग्रेचुलेशंस, कोई बात नहीं बेटा, यहाँ पर अगर क्वेश्चन गलत भी होंगे देखो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पर हम सीखने ही तो आए हैं, है ना, यहाँ पर हम सीखने ही तो आए हैं, हमें नए नए अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मिले, हमारे पास कलेक्शंस हो क्वेश्चन का, हम लोग बहुत सारे नए नए क्वेश्चन सीखे, इसीलिए तो हम आए हैं ताकि हमारे पास एग्जाम में मोड़ तोड़ के कैसे भी एग्जामिनर क्वेश्चन दे, हम उस क्वेश्चन को हमें गलत नहीं करना है, हमें बिल्कुल सही करना है, है ना।
चलो मैम plant pathology बेसिक से पढ़ना है बेटा, कोई बात नहीं, आप रेगुलरली क्लासेस करो, आप मेरे फाउंडेशन क्लासेस भी देख सकते हो, उसमें मैंने बेसिक से plant pathology ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, तो आप एक बार फाउंडेशन क्लासेस करके plant pathology अगर सर्च करोगे agriculture adda247 पे तो आपको मेरी क्लासेस वहां पर भी मिल जाएंगी, ठीक है। यहाँ पर मैं कॉन्सेप्ट और MCQ दोनों करवाती हूँ ताकि बच्चों के पास जहाँ से भी plant pathology का क्वेश्चन आए आप कहीं से भी उसको गलत नहीं करो। और बेसिक से बेटा इसको और अच्छे से मैं इसके बैच में भी पढ़ाऊंगी, जब जुनून का बैच आ जाएगा ना तो उसमें सारी चीज़ें आपको बेसिक से अच्छे से भी करवाऊंगी, डोंट वरी, ठीक है। चलो जीबी पंत, हाँ बिल्कुल बेटा यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा जीबी पंत, जो कि इंडिया की पहली एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी थी, ठीक है। चलो अब आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट पर चलते हैं। आई थिंक ये आपने इसका सिम्टम भी याद कर लिया होगा किस तरीके से दिखाई देता है। चलो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं बेटा। Green ear disease of bajra develop best at the temperature range. आपको ये बताना है बाजरे की हरी कान की बीमारी तापमान, अ, की तापमान सीमा सबसे अच्छी विकसित होती है कहाँ पर? 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर, या फिर 30 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड पर, 12 से 25 या 15 से 30 पे। क्या होगा बेटा? मैम प्लीज बताइए कि वेक्टर के सेकेंडरी नेम आता है या डायरेक्ट? वेक्टर का सेकेंडरी नेम बेटा, वेक्ट, अच्छा वेक्टर्स पूछ रहे हो क्या? देखो बेटा वेक्टर्स में वो डायरेक्टली उसका नेम पूछता है, सेकेंडरी वगैरह कुछ नहीं है, वो डायरेक्टली उससे आपका नेम पूछेगा कि, अ, जो आपके, अ, वेक्टर्स हैं कौन से वेक्टर हैं, किस टाइप के डिजीज को ट्रांसमिट करें, बस इसलिए पूछेगा, ठीक है। अ, मैम, अ, हाँ बोलो बोलो बोलो। अ, शो नहीं कर रहा है तो ऐप पर ही होगी या कहीं और? बेटा ऐप पर ही होगी, अभी शो कर लेगी, डोंट वरी, अभी लगी नहीं है, जब लगेगी वो शो कर लेगी, मैं आपको मैसेज कर दूंगी टेलीग्राम पे, डोंट वरी, ठीक है। अ, है या नहीं नितिन? अभी होगी बेटा, मैं थोड़ी देर में अपडेट कर दूंगी। एक्चुअली मॉर्निंग में मैं आप लोगों को अपडेट करना भूल गई, मैं किसी और चीज़ में बिजी थी, डोंट वरी, अभी मैं थोड़ी देर में अपडेट कर दूंगी, इस क्लास के बाद आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है, 4 बजे के अराउंड। कॉजल ऑर्गेनिज्म स्केलेरोस्पोरा ग्रामिनिकोला, आस्था, ओके बी, ठीक है, ज्यादातर बच्चे कह रहे हैं बी, अच्छा नहीं नहीं बी और डी सब में कंफ्यूजन है। सेकेंडरी भी साइंटिफिक, सेकेंडरी भी सेकेंडरी नहीं साइंटिफिक नेम, साइंटिफिक नेम यार ऐसा ऐसे वैसे जनरली तो साइंटिफिक नेम नहीं पूछता, वो डायरेक्टली आपसे ये पूछेगा व्हाइट फ्लाई है एफिड्स है, साइंटिफिक नेम बहुत रेयर होता है, जनरली साइंटिफिक नेम नहीं पूछता, ठीक है। पेंडेमिक एक बार डिस्कस कर दीजिए, पेंडेमिक डिस्कस कर दूं। पेंडेमिक क्या होता है बेटा, पहले इसका आंसर देख लें फिर इसके बाद पेंडेमिक भी बताती हूँ, ठीक है। आ, डाउनी मिड्यू इज, क्या पूछना चाह रहे हो बेटा, मुझे समझ में नहीं आया। ग्रीन ईयर क्या पूछना चाह रहे हो? देखो बेटा इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, एक पर्टिकुलर जो टेम्परेचर होता है इसका, ठीक है, ग्रीन ईयर डिजीज का, तो इसका जो पर्टिकुलर टेम्परेचर होता है 20 से 25 degree centigrade. Green ear disease जो आप बाजरा में देखते हो ये सबसे अच्छी होती है बेटा 20 टू 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे। अच्छा जो बच्चे मुझसे पेंडेमिक पूछ रहे थे बेटा, पेंडेमिक सुन लो, ठीक है, बस बच गए, थैंक्स मैम।
<laughs> अच्छा, इतनी खुशी हो रही है। नहीं, उसके वेक्टर्स के साइंटिफिक नेम जनरली नहीं पूछता है, ठीक है। चलो देखो बेटा, यहाँ पर जनरली अगर हम बात करें पेंडेमिक की, तो पेंडेमिक इन्फेक्शन क्या होता है, तीन टाइप के इन्फेक्शन होते हैं, मैंने आप लोगों को करवाई भी थे तीनों टाइप के इन्फेक्शन। एक होता है एंडेमिक, एक होता है एपिडेमिक और एक होता है पेंडेमिक। अब देखो, अगर इसका हिंदी ट्रांसलेशन समझ गए ना तो प्रॉब्लम नहीं होगी। एपिडेमिक क्या होता है बेटा, एक एंडेमिक होता है स्थानिक, मतलब किसी भी रीजन की, ठीक है, स्थानिक। एपिडेमिक का मतलब होता है बेटा महामारी, और पेंडेमिक का मतलब होता है वैश्विक महामारी, ठीक है, समझ गए। अब देखो बेटा, इसको अगर आप सबसे पहले देखोगे एपिडेम, एंडेमिक, एंडेमिक क्या होता है बेटा कि किसी भी पर्टिकुलर एरिया में होने वाली कोई डिजीज, किसी भी छोटे से एरिया में अगर कोई बीमारी हो रही है, जैसे पहले के टाइम पे क्या होता था, हैजा होता था, कॉलरा जिसको हम अभी के टाइम पे बोलते हैं, जॉन्डिस होता था, तो ये किसी भी एक एरिया में फैल जाती थी, छोटे से एरिया में हो गई। अब उस एरिया में सॉइल कैसी है, उस एरिया का टेम्परेचर कैसा है, उस एरिया में जो लोग रह रहे हैं उनकी इम्यूनिटी कैसी है, तो उसके अकॉर्डिंग उस पूरे एरिया में वो बीमारी फैल जाती थी, ठीक है। तो बेटा इसको, इसको ही क्या बोला जाता था, इसी को एप-, इसको ही एंडेमिक बोला जाता था। मतलब किसी भी छोटे से एरिया में अगर कोई डिजीज हो रही है तो उसको ही एंडेमिक बोला जाता है, उस एरिया से बाहर नहीं जा रही है। मतलब किसी गांव में कोई बीमारी हो गई है, ठीक है, एक छोटे से गांव में कोई बीमारी हो गई है, उससे बाहर नहीं हो रही है, तो उसको एंडेमिक बोलते हैं। एपिडेमिक क्या होता है, महामारी। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल भारत, जैसे बंगाल में फेमाइन आ गया, पूरे बंगाल वाले एरिया में फैल गया। बंगाल क्या एक देश है, एक कंट्री था, ठीक है, तो उस पूरे कंट्री में कोई बीमारी हो गई, मतलब जैसे आपका ये, अ, हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी ने कर दिया, ठीक है, बंगाल फेमाइन आ गया था, तो उसको आप क्या बोल सकते हो, एपिडेमिक बोल सकते हो, महामारी, वो सिर्फ एक कंट्री में फैल गई, ठीक है। अब जैसे कोरोना है, हाँ बेटा स्पोरेडिक भी बता रही हूँ, स्पोरेडिक भी बता रही हूँ, डोंट वरी, ठीक है, एक एक करके सारी चीजें बता रही हूँ, तो एक एक करके सुन लो थोड़ा थोड़ा सा, ठीक है। और पेंडेमिक क्या होता है बेटा, वैश्विक महामारी, जैसे कोरोना है, तो इसने सिर्फ एक कॉन्टिनेंट को नहीं, इसने सिर्फ एक कंट्री को नहीं, पूरे कंट्री से बाहर, मतलब पहले, अ, चाइना में हुआ, चाइना के बाद फिर ये बाहर भी हुआ, इटली में हुआ, इसके बाद बा-, बाकी दूसरे कंट्रीज में भी हुआ, अमेरिका में भी हुआ, ठीक है। तो बेटा ये सारे अलग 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 कंट्रीज में ये जो इन्फेक्शन हुआ है कोविड का, इसको ये पूरे वैश्विक यानी कि पूरे विश्व लेवल में हुआ है, पूरे क-, कंट्री की, पूरे, अ, सॉरी पूरे वर्ल्ड के लेवल में हुआ है, तो उसको हम बोलते हैं बेटा अ, आपका पेंडेमिक, ठीक है। तो पेंडेमिक, एपिडेमिक और एंडेमिक, इन तीनों में डिफरेंस होता है, ठीक है। तो एपिडेमिक होता है जब आप भारत की बात कर रहे हो, मतलब पूरे एक देश को आप बोल रहे हो कि भारत में महामारी आ गई या किसी पर्टिकुलर कंट्री में महामारी आ गई, ठीक है, तो उसको आप बोलोगे बेटा एपिडेमिक। अगर पूरे विश्व में महामारी आ गई, जैसे कि कोरोना आया था, तो वो क्या हो जाएगा बेटा, पूरे विश्व का यानी कि वैश्विक हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका पेंडेमिक, ठीक है। और किसी छोटे से एरिया में, मतलब किसी गांव में आ गई, तो उसको आप बोलोगे एंडेमिक। तो I hope कि अभी आप लोगों को क्लियर हो गई होगी, ठीक है।
ओके चलो मैम स्पोरेडिक, स्पोरेडिक क्या होता है बेटा? अगर कोई डिजीज इरेगुलर पैटर्न में हो रही है, जैसे अभी हो गई फिर उसके बाद छह महीने बाद हो गई या कुछ दिनों के बाद ही आ गई, तो इस तरीके से अगर कोई डिजीज होती है बेटा तो उसको बोला जाता है स्पोरेडिक, इरेगुलर पैटर्न में अगर कोई डिजीज हो रही है, ठीक है, समझ गए। चलो पेंडेमिक मतलब बहुत बड़े लेवल में वैश्विक महामारी उसको बोला जाता है, जो पूरे विश्व को कवर कर रहा है, ठीक है। तो बेटा इसके लिए आप लोग स्टार्टिंग से मेरी जुनून क्लास देखिए, मैंने बहुत अच्छे से ये सारी चीजें बताई भी हैं, ठीक है। कंफ्यूज हो रही थी, कोई बात नहीं, अब तो नहीं हो ना, अब क्लियर समझ में आ गया, चलो कोई बात नहीं, पूछ लिया करो जब भी कोई चीज समझ में नहीं आई। चलो आगे चलते हैं बेटा, ये आपका ग्रीन ईयर डिजीज ऑफ बाजरा है, ठीक है। चलो अब अगले में चलते हैं बेटा, अगला इन्फेक्शन, अगला है आपका which spore in black stem rust spread infection. बेटा ये आपसे पूछ रहा है कि ब्लैक स्टेम रस्ट में ऐसा कौन सा इन्फेक्शन है बेटा जो, आ, ऐसा कौन सा इन्फेक्शन है जो इन, जो इन स्पोर्स के थ्रू फैलता है, यानी कि बेसिडियो, टेलियो, यूरिडोस्पोर और एसियोस्पोर। तो इन स्पोर में से कौन सा ऐसा इन्फेक्शन होगा जो, जो ब्लैक रस्ट को फैलाने का काम करेगा, जिसमें ब्लैक रस्ट का इन्फेक्शन फैलेगा? जल्दी से बता दो बच्चों राइट आंसर क्या होगा। हाँ इरेगुलर बेटा, इसमें इरेगुलर मतलब ये आप बोल सकते हो लोकेशन, ये पैचेस वाइज होता है, इरेगुलर पैच वाइज, ठीक है, पैच वाइज फैलता रहता है। ओके क्लियर, चलो अब आगे चलते हैं। बताओ बेटा इसका राइट आंसर क्या होगा। ब्लैक स्टेम रस्ट आपसे पूछ रहा है, ब्लैक स्टेम रस्ट आपसे पूछ रहा है बच्चों, बताओ जल्दी से black stem rust of wheat, बताओ बेटा किसके थ्रू स्प्रेड होगा ये, जल्दी से बता दो बच्चों। हाँ टेलियोस्पोर्स, ओके मुन्ना का आंसर आया है टेलियोस्पोर, हंसा का आंसर आया है बी, ओके टेलियोस्पोर, सोनम का भी आंसर आया है बी, पुलकित, प्रिया, ज्यादातर बच्चे बी आंसर करें, ओके रुचि का आंसर आया है सी, ठीक है, अखिल धवे का आंसर आया है बी, ओके सुरुचि का भी आंसर आया है बी, नितिन गुप्ता का आंसर आया है ए, ओके शिवी पाठक भी बी आंसर कर रही है, सोनम का भी आंसर आया है बी। यार मैं बहुत बुरे हो तुम लोग, मैंने तुम लोग को रस्ट साइकिल में बताया भी था कि रस्ट के क्या होते हैं, पांच स्पोर बनाता है रस्ट, बनाता है पांच स्पोर, बताया था ये बात, ठीक है, भूल जाते हो तुम लोग। मैंने बताया था बेसिडियो स्पोर बनाता है ये, ठीक है, एसियो स्पोर बनाता है ये, इसके अलावा यूरिडोस्पोर्स बनाता है ये, पिक्निडियो स्पोर्स बनाता है ये, और कौन से स्पोर बनाता है, टेलियोस्पोर बनाता है। ये चीज बताई थी कि पांच तरीके के स्पोर्स बनाता है, बताया था। लेकिन इसमें जो इन्फेक्शन करता है बेटा वो करता है यूरिडोस्पोर्स। कौन कौन करता है, मैंने बताया भी था ये कि जो आप देखते हो ना, जो लीव्स के ऊपर आपको दिखाई देता है, लीव्स के ऊपर जो फैला हुआ इन्फेक्शन आपको दिखाई देता है, जो ऑरेंज कलर के या ब्लैक कलर के जो पुस्ट्यूल्स दिखाई देते हैं, जो पिंपल्स दिखाई देते हैं, वो क्या होते हैं, जैसे हमारी स्किन में पिंपल्स होते हैं, ऐसे लीव्स की सरफेस पे रस्ट के पुस्ट्यूल्स हो जाते हैं। तो बेटा इसमें होते हैं यूरिडोस्पोर्स। क्या होते हैं बेटा, यूरिडोस्पोर्स। और तुम लोग भूल जाते हो, बहुत खराब हो तुम लोग ना।
ये सारा का सारा भूल गए, मैंने इतने अच्छे से पढ़ाया था और फिर भी भूल गए। यस मैम याद आ गया, अब देखो सबको याद आ गया है ना। चलो तो बेटा ये चीज भूलनी नहीं है, क्वेश्चन एग्जाम में आता है, ठीक है। हाँ एक चीज और मैं आप लोगों को बता देती हूँ, तो देखो बेटा, हाँ टेलियोस्पोर तो ब्लैक होता है, बिल्कुल होता है, और टेलियोस्पोर बेटा स्मट में होता है, टेलियोस्पोर होता है स्मट में, और ये स्मट में ही इन्फेक्शन कॉज करता है, ठीक है। टेलियोस्पोर इसमें भी होगा और इसमें भी होगा, लेकिन इसमें इन्फेक्शन कॉजिंग जो होगा, इन्फेक्शन को स्प्रेड करने वाला ये यूरिडोस्पोर्स होगा, और उसमें स्मट में जो इन्फेक्शन कॉज करने वाला होगा वो टेलियोस्पोर हो गया, ठीक है। हाँ याद आया, आ गया याद, चलो ठीक है, याद रखना है ये, ठीक है। तो यूरिडोस्पोर रस्ट में इन्फेक्शन कॉज का, इन्फेक्शन को स्प्रेड करता है बच्चों। साथ ही साथ इसमें एक और स्पोर बनते हैं बेटा, एसियोस्पोर, एसियोस्पोर। तो एसियोस्पोर्स जो है बेटा ब्लैक स्टेम रस्ट में ये बनते हैं बेटा किसमें, बर्बेरिस में। बर्बेरिस का प्लांट जो होता है वो उसको लाइफ साइकिल कंप्लीट करने में हेल्प करता है ना, तो इसमें जो लाइफ साइकिल कंप्लीट करते टाइम पे जो स्पोर बनते हैं बर्बेरिस में, बर्बेरिस में जो स्पोर बनते हैं बेटा वो होते हैं हमारे एसियोस्पोर। कौन से होते हैं बच्चा, एसियोस्पोर्स हो-, होते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखो एक क्वेश्चन से कितने सारे क्वेश्चन आपके बन रहे हैं, तो थोड़ा सा इस चीजों को ध्यान रखो बेटा। याद आया पुलकित को भी, चलो वेरी गुड। तो बेटा ये आपके एसियोस्पोर्स होते हैं, और ये एसियोस्पोर्स कहाँ पर बनते हैं बच्चों, ये एसियोस्पोर्स बनते हैं बच्चों आपके पर्टिकुलर उस, अ, पर्टिकुलर बर्बेरिस प्लांट में, ठीक है। हाँ एस्कोमाइसिटीज, एस्कोस्पोर, बिल्कुल। अब बच्चों एक दिन मैं आप लोगों को एक दिन की क्लास में, जुनून क्लास में ही मैं आप लोगों को फंग-, फंजाइज के जो स्पोर्स हैं डिफरेंट डिफरेंट, ठीक है, जैसे ए, अ, आपके जो एस्कोस्पोर्स होते हैं, बेसिडियोस्पोर्स होते हैं, तो ये किस तरीके से बनते हैं, इनका स्ट्रक्चर कैसा होता है, ये भी मैं आपको किसी दिन डिटेल में बताऊंगी क्वेश्चंस में, ठीक है। चलो अब आगे चलते हैं बच्चों। तो यूरिडोस्पोर्स हमारा राइट आंसर हो गया यहाँ पर, ठीक है। और ये देखो ये आपको पुस्ट्यूल्स दिखाई दे रहे हैं, ये छोटे छोटे पुस्ट्यूल्स ब्लिस्टर्स दिखाई दे रहे हैं, तो यही तो होते हैं बेटा। चलो अब आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है downy mildew, sorry powdery mildew of cucurbits occurs in which of the following season. आपको ये बताना है कि जो पाउडरी मिड्यू का इन्फेक्शन है, पाउडरी मिड्यू का इन्फेक्शन जो है बेटा ये बेसिकली किस में होता है, पाउडरी मिड्यू का जो इन्फेक्शन है कुकुरबिट्स का, ये इन्फेक्शन किस में, ये इन्फेक्शन कौन से सीजन में होता है, ये विंटर सीजन में होगा, वेट सीजन में होगा, ड्राई सीजन में होगा, मानसून सीजन में होगा, बताइए। मैम ये आपने फाउंडेशन क्लास में पढ़ाया था, रस्ट, रस्ट साइकिल नहीं पढ़ाया बेटा मैंने उसमें फाउंडेशन क्लासेस में, उसमें मैंने फंचाइज पढ़ाया है, बैक्टीरिया पढ़ा है, आप एक बार जाके देखना, आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल लगेगा वो, ठीक है। उसमें मैंने plant pathology की बहुत सारी बेसिक चीज़ें करवाई हैं, बट ये है कि फंजाइज जो है वो थोड़ा सा एडवांस में आ जाता है, वैसे फंजाई का क्लासिफिकेशन मैं उसमें भी करवाया, तो आप एक बार उसको जा करके देखो, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है, उसमें मैंने थियोरेटिकल चीज़ें बताई हैं, ठीक है। आ, हम्म, बैच में मेट्रोलॉजी के क्वेश्चन लाइए प्लीज़। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बेटा, मैं ले आऊँगी इस दिन क्वेश्चन, ठीक है। सी ओके, सोनम का आंसर आया है बी, ठीक है। भाई जी, अच्छा भाई जी भी सेशन में आए हैं, बी आंसर करें, ठीक है। शिवम का आंसर आया है सी, ओके। प्रवीण, हंसा, अखिल, शिवी, नेहा, सुरुचि, ज़्यादातर बच्चे सी आंसर करें, ओके। तो डेफिनेटली बेटा आप लोग सी आंसर करें, मैं मना कैसे कर सकती हूँ, बिल्कुल भी नहीं है ना। तो बेटा डेफिनेटली इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, ड्राई सीजन, ठीक है। तो बेटा यहाँ पर बेसिकली अगर हम बात करें आपके पाउडरी मिल्ड्यू के इन्फेक्शन की, तो पाउडरी मिल्ड्यू का जो इन्फेक्शन है बेटा कुकुरबिट्स में जब ये इन्फेक्शन होता है तो इस ये इन्फेक्शन आपका मेजरली कौन से सीजन में होता है, ड्राई सीजन में होता है, ठीक है बच्चों। चलो आगे चलते हैं। Yellow shoot disease of citrus is transmitted by which one of the following, psylla, white fly, aphids and beetles. अब बताओ बेटा यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा मेरे बच्चों। ये आपसे पूछ रहा है कि yellow shoot disease of citrus, यानी कि नींबू में जो येलो शूट डिजीज होता है इसको फैलाने का काम कौन करता है, साइला करेगा, व्हाइट फ्लाई करेगा, एफिड्स या बीटल्स। जल्दी से बता दो बच्चों राइट आंसर क्या होगा, फटाफट से बता दो बेटा। हाँ ज्योति का आंसर सी। अच्छा ज्ञान की बातें, ज्ञान की बातें मैं बहुत दिनों बाद सेशन में देख रही हूँ, ओके। हम्म बताओ बेटा राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर, फटाफट से बता दो बच्चों यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा। हम्म बी, अखिल दवे का आंसर आया है सी, ठीक है, ओके। बाकी बच्चे भी बताते रहो बेटा यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, फटाफट से बताते रहो बच्चों यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा। हम्म बताओ बच्चों। नेहा सोनी का आंसर आया है बी, लक्की किंग भी आए हैं, ओके बी आंसर कर रहे हैं, ठीक है। बाकी बच्चे बताओ बेटा यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का। ओके तो देखो बेटा, हम्म, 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 ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ओके। तो बेटा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा साइला, ठीक है, सिट्रस साइला, सिट्रस ग्रीनिंग। पहले ये समझ लो कि येलो शूट डिजीज है किसका, येलो शूट डिजीज जो है बेटा सिट्रस में, तो ये किसको बोला जाता है, येलो शूट डिजीज जो है सिट्रस में, सिट्रस ग्रीनिंग को ही हम बोलेंगे। व्हाइट फ्लाई नहीं बेटा, व्हाइट फ्लाई नहीं होगा, सिट्रस साइला होगा। क्या होगा बेटा, सिट्रस साइला होगा, सिट्रस साइला। इसीलिए मैंने सिट्रस साइला नहीं लिखा था, अगर मैं सिट्रस साइला लिखती ना तो सब लोग समझ जाते सिट्रस साइला करेक्ट है, तो इसलिए मैंने सिट्रस साइला नहीं लिखा, ओनली ऑन साइला लिखा, क्योंकि इसमें आप लोग इसको इसको देख करके कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसको स्प्रेड करने का जो काम है बेटा वो सिट्रस साइला करता है, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं बेटा। हाँ ये आरपीएससी यानी कि राजस्थान एफएसओ की मैराथन है बेटा, और ये मैराथन आपकी सेवनटीन्थ जून को 10 बजे स्टार्ट हो जाएगी। तो जो भी बच्चे साथ साथ में फूड सेफ्टी ऑफिसर का एग्ज़ाम भी फिल किए हैं, I mean application form fill किए हैं, उनका एग्ज़ाम डेट अब बिल्कुल नज़दीक है, तो बेटा आप इस मैराथन में ज़रूर पार्ट लीजिए, जो भी बच्चे अगर इस सेशन में आए हुए हैं, ठीक है। मैम आपका ऑफलाइन क्लास करता हूँ मैं जब बीएससी सेकेंड ईयर सेमेस्टर में था। ओ अच्छा अच्छा, ऑफलाइन क्लास करते थे, ओके ओके।
सिट्रस साइला, हाँ बेटा बिल्कुल सिट्रस साइला था, ठीक है। नहीं नहीं अभी खत्म नहीं हुआ, अभी मैं बस मैराथन के बारे में आप लोगों को बता रही थी कि मैराथन है जिन बच्चों ने फूड सेफ्टी ऑफिसर का एग्जाम फेल किया है, क्योंकि एग्रीकल्चर के स्टूडेंट्स करते हैं, ठीक है, एग्रीकल्चर के स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं उसमें, तो अगर आप में से भी किसी ने किया है तो आप इसमें पार्ट जरूर लीजिएगा, ठीक है। मैम आप भी मैराथन ले लो, हाँ बेटा बिल्कुल बिल्कुल, मैं भी मैराथन में रहूंगी, डोंट वरी, मेरा भी सब्जेक्ट है उसमें फूड माइक्रो, ठीक है, तो मैं भी लूंगी। चलो ये बाय द वे ये सैटरडे और संडे दोनों दिन होने वाली है, सैटरडे को दस बजे शुरू हो जाएगी, ठीक है। चलो अब अगले अगले क्वेश्चन पर चलते हैं बेटा। Yellow slime rot disease is cause by which one of the following pathogen and is cause disease in which crop. तो आपको ये बताना है yellow slime rot disease, yellow slime rot disease जो है कौन सा पैथोजन कॉज करेगा और ये कौन सी क्रॉप में होगी, जल्दी से बता दो बेटा। मैम plant pathology की ले लो, हाँ बेटा बिल्कुल होगी, प्लांट plant pathology की भी मैराथन होगी, लेकिन अभी पहले ना आरपीएससी एफएसओ वाले जो स्टूडेंट्स हैं एक्चुअली उनका एग्जाम है अभी, है ना। अब जिनका एग्जाम है उनकी मैराथन अगर हम जल्दी कर लें तो ज़्यादा बेटर है ना, उनके लिए बेनिफिशियल है। हम तो plant pathology की मैराथन कर ही कर ही लेंगे नेक्स्ट संडे माइट भी, और उसके बाद नेक्स्ट संडे कर लेंगे, हमारी होती रहेंगी, हम कहाँ जा रहे हैं, हम तो चैनल पर ही हैं, है ना। चलो आ, मैम को मिस कर रहे थे इसलिए यहाँ है, अच्छा अच्छा यार मैं भी तुम लोगों को बहुत मिस कर रही हूँ, इसलिए तुम लोग का क्लास है अभी कुछ टाइम में, ठीक है। वाई टी क्लास के लिंक टेलीग्राम ग्रुप में भी सेंड कर दिया करो। हाँ हाँ बेटा बिल्कुल मैं कर दूंगी आप लोगों के पेड टेलीग्राम ग्रुप में सेंड, ठीक है, डोंट वरी। रुखसार का आंसर आया है बी, ओके। रुचि का आंसर आया है बी, ठीक है। हंसा आ, का आंसर आया है ए, ओके। भाई जी सी आंसर करें। नेहा ए, ओके। एंगविना वेरी गुड। मृत्युंजय का आंसर आया है एंगविना ट्रिटिकाई, और मुन्ना का आंसर आया है Xanthomonas okra. Nitin Gupta A answer कर रहे हैं, ठीक है। तो बेटा इसका राइट आंसर हो जाएगा एंगुइना ट्रिटिकाई वीट में, ठीक है। येलो स्लाइम रॉट डिजीज जो है बेटा, येलो स्लाइम रॉट डिजीज ये बेसिकली एंगुइना ट्रिटिकाई कॉज करता है, ठीक है। एंगुइना ट्रिटिकाई इस इन्फेक्शन को कॉज करता है बेटा, और ये वीट का इन्फेक्शन है। किसका इन्फेक्शन है बेटा? वीट का इन्फेक्शन है। तो जो बच्चे ए आंसर किए हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है, जेंथोमोनास का नहीं है। पहले तो जेंथोमोनास ओकरा में कोई इन्फेक्शन ही नहीं करता बेटा, जेंथोमोनास ओकरा में कोई इन्फेक्शन ही नहीं करता। पहले तो ये देखो, एंगुइना ट्रिटिकाई ग्रेप्स में इन्फेक्शन करता है, बिल्कुल भी नहीं करता। थोड़ा सा इस चीज पे भी ध्यान दो, देखो इरविनिया राइस में इन्फेक्शन करता है, नहीं करता है। एंगुइना ट्रिटिकाई ग्रेप्स में इन्फेक्शन करता है, नहीं करता है। तीसरा जेंथोमोनास ओकरा में इन्फेक्शन करता है, नहीं करता है। तो फिर ये तीनों राइट आंसर कैसे हो सकते हैं? एंगुइना ट्रिटिकाई वीट में करता है, बिल्कुल करता है। और इसी इन्फेक्शन को हम क्या कहते हैं बेटा? इसी इन्फेक्शन को हम बोलते हैं येलो स्लाइम रॉट डिजीज। क्या बोलते हैं बेटा? येलो स्लाइम रॉट डिजीज हम इसको बोलते हैं, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं बेटा। Which one of the following disease is transmitted by mites? Mites के थ्रू कौन सा इन्फेक्शन फैलता है? Sterility mosaic, cocoa swollen, fusarium and citrus tristeza. बताओ बेटा राइट आंसर क्या होगा?
आ, ये देखो मृत्युंजय कह रहा है स्वागत नहीं करोगे नितिन, हमारा मूवी चल रही है ना तुम्हारी, ये जो तुम्हारा स्वागत नहीं करेंगे, है ना। चलो वेरी गुड, ये बहुत अच्छा है, मतलब ट्रिटिकम सटाइवम। अच्छा निमेटोड इन्फेक्शन, ओके। आ, रुखसार का आंसर आया है ए, ठीक है। हंसा का भी आंसर आया है ए, अखिल ए, ठीक है। आ, हाँ बिल्कुल सजाओ, ये देखो नेहा भी कह रही है मृत्युंजय का स्वागत करो, बिल्कुल ये बिल्कुल ही नालायक हो तुम, है ना मृत्युंजय। ओके ए आंसर किया मृत्युंजय ने, ठीक है। शिवी पाठक का भी आंसर आया है ए, वेरी गुड। प्रिया, रुखसार, शिवम, सोनम, शिवी पाठक, नेहा, आकाश, आस्था, ज़्यादातर बच्चे ए आंसर करें। हंसा का भी आंसर आया है ए, नितिन और मोना का भी आंसर आया है ए, वेरी गुड बेटा, बिल्कुल सही आंसर किया है। Sterility mosaic disease of pigeon pea, देखो बेटा स्टेरिलिटी मोज़ेक डिजीज जो है पिजन पी, ये बेसिकली आपका माइट्स के थ्रू स्प्रेड होने वाला इन्फेक्शन है। कैसा है बेटा? माइट्स के थ्रू स्प्रेड होने वाला इन्फेक्शन है। अब देखो फ्यूजेरियम, फ्यूजेरियम तो कोई माइट्स स्प्रेड नहीं करते, फ्यूजेरियम कहीं से नहीं होगा। सिट्रस ट्रिस्टिजा इसको कौन स्प्रेड करता है बताओ? एफिड्स स्प्रेड करते हैं सिट्रस ट्रिस्टिजा को, तो ये भी आंसर में नहीं होगा, इसका आंसर है एफिड्स, ठीक है। यहाँ पर कोकोआ स्वलन ये भी नहीं होगा, कोकोआ स्वलन जो आपका वायरल इन्फेक्शन होता है इसको भी माइट्स स्प्रेड नहीं करते हैं, ठीक है। तो बेटा यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा sterility mosaic, sterility mosaic of pigeon pea, ठीक है। तो ये एक टाइप का मोज़ेक इन्फेक्शन है बेटा जो बेसिकली स्टेरिलिटी कॉज करता है। कभी कभी ये कंप्लीट स्टेरिलिटी कॉज करता है, कभी कभी ये माइल्ड स्टेरिलिटी कॉज करता है और कभी कभी ये लेस लेस स्टेरिलिटी कॉज करता है, ठीक है। तो तीन टाइप की स्टेरिलिटी ये कॉज करता है जनरली जो स्टेरिलिटी मोज़ेक ऑफ पिजन पी जो हम पढ़ते हैं, ठीक है। तो कंप्लीट स्टेरिलिटी में क्या होता है बेटा कि कंप्लीट स्टेरिलिटी में प्लांट जो है वो नॉर्मल प्लांट मतलब दोबारा से रिप्रोड्यूस नहीं कर पाता है। लेकिन ये जैसे कि अगर हम बात करते हैं आपका माइल्ड स्टेरिलिटी की, तो उसमें जनरली अगर हम ट्रीटमेंट वगैरह यूज़ करें तो प्लांट सही हो जाता है, ठीक है। मैम आपका डेली क्लास होता है यहाँ पर? हाँ जी बेटा, दो से तीन बजे मेरा डेली Junoon Class होता है, ठीक है। आ, अच्छा आकाश का, अच्छा बिल्कुल बिल्कुल, चलो आ, ये बेटा आपका राइट आंसर देख लिया आप सभी ने। चलो अब अगले चलते हैं बेटा, अगला क्वेश्चन है blue colour stain shows by bacteria due to the presence of. अब आपको ये बताना है कि ब्लू कलर का स्ट्रेन जो बैक्टीरिया प्रोड्यूस करते हैं वो किस वजह से प्रोड्यूस करते हैं? Capsule, thick cell wall, ribosome और नन ऑफ दीज। जल्दी से बता दो बेटा राइट आंसर क्या होगा। स्टेरिलिटी, हाँ स्टेरिलिटी, बिल्कुल स्टेरिलिटी। बताओ बेटा यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, जल्दी बता दो बच्चों। अखिल दवे, हाँ माइट कंट्रोल बाय डाइकोफिल, हाँ बिल्कुल। आज यार मैंने ट्रेड नेम नहीं रखे ना, मुझे अभी ध्यान आ रहा है मैंने आज ट्रेड नेम्स नहीं रखे हैं। चलो ट्रेड नेम कोई बात नहीं, मैं कल की क्लास में रखूंगी, कल तो हमारी क्लास होनी है ना, तो कल की क्लास में हम लोग ट्रेड नेम्स पढ़ेंगे, ठीक है। चलो शिवम का आंसर आया है बी, ठीक है। हंसा का भी आंसर आया है ए, ओके। अखिल का भी आंसर आया है ए, प्रिया, पुलकित, सारे बच्चे बी और ए आंसर किए हैं, ठीक है। Thick cell wall, very good बेटा, बिल्कुल सही बताया है। Thick cell wall, thick cell wall बिल्कुल सही बताया है, thick cell wall, very nice. तो बेटा हाँ सोनम ए नहीं होगा बेटा, थिक सेल वॉल आंसर होगा। देखो इसमें बेटा क्या है मेजरली कि आपका जो बैक्टीरिया ग्राम पॉजिटिव होते हैं, दो टाइप के बैक्टीरिया होते हैं बेटा आपके, ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया, ठीक है, ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया। इसमें जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होते हैं बेटा ये पर्पल या फिर ब्लू कलर शो करते हैं। कैसा स्ट्रेन देते हैं बेटा? ब्लू कलर या पर्पल कलर शो करते हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं बेटा ग्राम नेगेटिव की तो ये पिंक कलर शो करते हैं, पिंक कलर शो करते हैं। क्यों करते हैं बेटा? क्योंकि जो आपके ग्राम पॉजिटिव होते हैं इनमें थिक सेल वॉल होती है। कैसी होती है बेटा? इनमें थिक सेल वॉल होती है पेप्टाइडोग्लाइकन की। देखो बैक्टीरिया की सेल वॉल किससे मिलके बनती है? पेप्टाइडोग्लाइकन से मिलके बनती है। किससे बनती है बेटा? पेप्टाइडोग्लाइकन से मिलकर के बनती है, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो इनकी भी पेप्टाइडोग्लाइकन की सेल वॉल होती है, क्योंकि बैक्टीरिया में सेल वॉल ही पेप्टाइडोग्लाइकन की होगी, लेकिन इसमें कैसी होगी बेटा? थिन सेल वॉल होगी, यानी कि पतली होगी। थिन सेल वॉल होगी यानी कि पतली सेल वॉल होगी। तो इसलिए हम यहाँ पर स्टेनिंग के टाइम पे जो पहला स्टेन डालते हैं ब्लू स्टेन, वो उसको ये फटाफट से रिटेन कर लेता है बिल्कुल अंदर तक, और जब हम पहला स्टेन ऐड करते हैं तो उसको ये बिल्कुल अंदर तक रिटेन नहीं करता ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया। ये लास्ट वाला जो हमारा काउंटर स्टेन होता है बेटा, जिसको हम बोलते हैं सेफ्रेनिन, उस सेफ्रेनिन को ये बहुत अच्छे से रिटेन करता है और इसलिए ये शो करता है पिंक कलर, क्योंकि सेफ्रेनिन का कैसा कलर होता है, रेड या पिंक जो भी बोलो। और इसमें जो ब्लू स्टेन होता है उसको ये बिल्कुल अंदर तक ले लेता है, इसलिए क्या करता है बेटा, ये बिल्कुल ही ब्लू कलर शो करता है। ओल्ड वाली क्लास के बच्चों के आंसर सही है मैम, वेरी गुड। हाँ मेरे पेड वाले बच्चे बिल्कुल सही आंसर किए हैं, बिल्कुल बेटा आप लोग को पढ़ाई हुई है चीजें, इसलिए सही आंसर ही करोगे, है ना। तो थिक सेल वॉल आपका राइट आंसर हो जाएगा, वेरी गुड। चलो अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन है आपका, मैम वायरस भी एक्सप्लेन कर दो, सेल क्यों नहीं होता? बेटा बिल्कुल कर देती हूँ, पहले मैं ये क्वेश्चन को पढ़ लूँ फिर उसके बाद वो भी एक्सप्लेन कर देती हूँ। Favourable temperature for the bacterial leaf streak of rice. तो बेटा बैक्टीरियल लीफ स्ट्रीक जो बेसिकली राइस में हम ये इन्फेक्शन देखते हैं, इसमें किसी पैथोजन के लिए, इसमें इस डिजीज के डेवलपमेंट के लिए एक प्रॉपर टेम्परेचर कितना होता है? 20 टू 25 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, या फिर 30 डिग्री सेंटीग्रेड होगा, 23 टू 30 होगा, या 21 टू 22 होगा। मैम क्वेश्चन के ऑप्शन भी बोथ लैंग्वेज में हिंदी और इंग्लिश में प्रोवाइड करवा दिया करो। यार क्वेश्चंस आपको हिंदी में मैं दे देती हूँ, क्वेश्चंस के ऑप्शन में एक्चुअली जैसे आपके कॉजल ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, ज़्यादातर कॉजल ऑर्गेनिज्म होते हैं या ये टेम्परेचर रेंज है, तो गाइस इसका तो हिंदी में तो ये इसको तो आप यही पढ़ोगे ना 23 23, या कॉजल ऑर्गेनिज्म भी आप ऐसा ही पढ़ोगे, वेक्टर के नाम भी आप सेम पढ़ोगे, तो इसलिए मैं उसको हिंदी में नहीं डालती, क्वेश्चन में हिंदी में डाल देती हूँ, ठीक है, कि बच्चों को जिनको भी प्रॉब्लम है वो उसको अच्छे से कर देंगे। ओके सोनम, अखिल, नेहा, ओम नारायण, पुलकित, प्रिया, रुचि, ज्योति, सारे बच्चे सी आंसर करें। ओके ठीक है, चलो बेटा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डेफिनेटली तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 23 टू 30 डिग्री सेंटीग्रेड। कितना हो जाएगा बेटा? 23 टू 30 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा, ठीक है। अच्छा एक बच्चा मुझसे पूछ रहा था कि अरे 20 लिख दिया मैंने, थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड। तो जो बच्चे सी आंसर किए हैं उनका आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। अच्छा बच्चा देखो, हाँ मैं ये, अ, स-, वायरस में सेल वॉल का क्या क्राइटेरिया है। देखो बच्चा, वायरस जो है, वायरस ए सेल्यूलर होता है, ठीक है। वायरस जो है बेटा ए सेल्यूलर होता है, यानी कि अकोशिकीय, अकोशिकीय होता है ये, ठीक है। तो वायरस यानी कि विषाणु जो है ये अकोशिकीय होता है, वायरस ए सेल्यूलर होता है बच्चों। तो ए सेल्यूलर होने की वजह से, ठीक है, ए सेल्यूलर होने की वजह से क्या होगा बेटा, डी क्यों नहीं, 21 टू 22 नहीं होता है बेटा, 23 टू 30 डिग्री सेंटीग्रेड है इसकी एग्जैक्ट रेंज, ठीक है। तभी तो मैंने 30 भी नहीं लिखा है, क्योंकि 23 से ये ग्रो करना स्टार्ट कर लेता है और 30 तक ये ग्रो करता है अच्छे से। टेम्परेचर रेंज होती है ना हर एक की अपनी अपनी, ठीक है। चलो अब देखो बेटा, वायरस जो होते हैं ए सेल्यूलर होते हैं, अकोशिकीय होते हैं। आप लोगों ने सेल थ्योरी पढ़ी होगी, सेल थ्योरी इलेवन ट्वेल्थ में, नाइन टेंथ में पढ़ी होगी आप लोगों ने सेल थ्योरी। तो बेटा सेल थ्योरी क्या कहती है, सेल थ्योरी ये कहती है कि हर एक ऑर्गेनिज्म जो है वो सेल से मिलकर के बना हुआ है, हर किसी की बॉडी में सेल्स हैं। ये कौन बोलता है बेटा, ये बोलते हैं आपके जनरली जो सेल थ्योरी है वो बोलती है। लेकिन वायरस जो है वो ए सेल्यूलर होता है, तो इसलिए वायरस एक्सेप्शन होता है आपका, किसके लिए एक्सेप्शन होता है बेटा, सेल थ्योरी के लिए, क्योंकि वायरस की बॉडी में सेल होता ही नहीं है, वायरस की बॉडी में सेल होता ही नहीं है, तो उसके पास सेल वॉल कहाँ से हो जाएगी बेटा? जिसके पास सेल ही नहीं है, जिसके पास घर ही नहीं है, उसके पास दरवाजा कहाँ से होगा? समझ में आई बात? जिसके पास घर ही नहीं है उसका दरवाजा कहाँ से, उसके पास दरवाजे का कोई मतलब ही नहीं है ना। तो वही वाली बात है, जिसके पास सेल ही नहीं है उसको सेल वॉल का क्या मतलब है, है ना। तो बेटा उसके पास एक्चुअली बस प्रोटीन का लेयर होता है वायरस के पास, उसके पास सेल नहीं होता, तो जब सेल नहीं होता तो सेल वॉल भी नहीं होता। समझ में आ गई बात? तो ये दरवाजे वाला कंसेप्ट याद रखना है कि घर नहीं है तो दरवाजा भी नहीं है, ठीक है। तो बेटा इसका, अ, ये वायरस जो होता है ए सेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है, उसके पास सिर्फ प्रोटीन का लेयर होता है और न्यूक्लियोकैप्सिड की लेयर होती है, मतलब न्यूक्लिक एसिड प्लस, अ, कैप्सिड, ठीक है। हाँ जी, अच्छा चौधरी जी भी आ गए हैं। हाँ जी, very good afternoon Chaudhary ji. Mesobiotic, हाँ बिल्कुल बेटा ये मीजोबायोटिक होते हैं, बिल्कुल सही बताया है, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। आ, ओके, अच्छा आज के क्वेश्चन यहीं पर खत्म हो गए हमारे। ओके, आज शायद मैं इतने क्वेश्चन लेके आई थी। ओके, तो चलो बच्चों आज का सेशन यहीं पर कंप्लीट करते हैं। I hope आप सभी को सेशन अच्छा लगा होगा, you all enjoy the session. और I hope in सा-, जितने क्वेश्चंस बेटा मैं आपको जुनून क्लासेस में करवा रही हूँ, ये सारे क्वेश्चंस आपको अच्छे से पढ़ने हैं, अच्छे से ध्यान से आपको देखना है। इसमें मैं कोई एक स्पेसिफिक एग्जाम को टारगेट नहीं कर रही हूँ, ये हर एक स्टूडेंट के लिए, चाहे वो कॉलेज स्टूडेंट हो, चाहे वो एग्जाम की प्रिपरेशन करने वाले स्टूडेंट्स हैं, इसमें मैंने सारे स्टूडेंट्स के लिए जुनून सेशन रखा है। कोई भी बच्चे इस सेशन को देख सकते हैं, इस सेशन से अपनी plant pathology और animal husbandry की तैयारी कर सकते हो, क्योंकि इस सेशन से क्वेश्चन आप जरूर देखोगे बेटा एग्जाम में, इसलिए आप इस सेशन को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। जुनून की अभी तक मेरी जितनी भी क्लासेस हो गई हैं, जिन बच्चों ने नहीं देखी है बेटा, डेली 2 से 3 बजे आपका क्लास होता है और आपको बिल्कुल क्लासेस में आपको जुड़े रहना है और आपको क्लासेस में अच्छे से अपने सारे क्वेश्चंस करने हैं, क्योंकि इस पोर्शन से बिलीव मी आपका, आपके क्वेश्चंस ज़रूर आएंगे एग्जाम में, क्योंकि इस क्लास को मैंने इसी हिसाब से डिज़ाइन करवाया है कि जितने भी प्रीवियस ईयर में हर एक एग्जाम में क्वेश्चंस आए हैं उसके अकॉर्डिंग मैंने किया। बेटा मैंने आपको कहा था कि आप ऐप डाउनलोड कर लो, आपको ऐप पर कुछ चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। तो चलो बच्चों आज का सेशन यहीं पर कंप्लीट करते हैं। एट द एंड ये आपका ibps AFO का बैच है, जिन भी बच्चों ने इनरोल नहीं किया बेटा आपको इसमें मेरी क्लास मिल जाएगी और बहुत जल्दी मेरा जुनून का बैच भी आ जाएगा, शायद कल तक मेरा जुनून का बैच आ जाए और आपको मिल भी जाए। तो जो बच्चे मुझसे plant pathology डिटेल में बहुत अच्छे से पढ़ना चाहते हैं, बेसिक से पढ़ना चाहते हैं कि मैम हमें बेसिक से पढ़ा दो फिर उसके बाद हमें हाई लेवल तक पढ़ा देना, तो बेटा बिल्कुल आपको जुनून बैच में मैं सारी चीज़ें पढ़ाऊंगी, वो कल से वो बैच आ जाएगा। बाय द वे आप ibps afo के बैच में इनरोल कर सकते हो, इसमें भी मैं आपको plant pathology और साथ ही साथ animal husbandry भी करवाऊंगी। animal husbandry का टाइम आएगा अभी, पर इसके अलावा अभी आप पहले plant pathology पढ़ लो, ठीक है। आपके नोट्स कैसे, आपके नोट्स कैसे बनाऊं बेटा, जैसे जैसे मैं आपको क्लासेस में क्वेश्चन करवा रही हूँ ना, तो उसके साथ साथ में आप जो भी चीज़ें मैं एक्स्ट्रा करवा रही हूँ उनको आप लिखते जाओ, सारी चीज़ों को नोट करते जाओ, नोट्स बन जाएंगे आपके। और ये सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में भी आएंगे, जब भी आप किसी एग्जाम के लिए जाओगे ना तो आपको इस पोर्शन से क्वेश्चन जरूर मिलेगा, बिलीव मी, ठीक है। तो बच्चों एट द एंड ये आपका ibps afo का बैच है, अगर आपको मेरी क्लास अच्छी लगती है तो आप इस बैच में इनरोल कर सकते हो। इसी के साथ साथ आपको बैच में इनरोल कैसे करना है, तो आपको जाना है बेटा अड्डा247 की वेबसाइट पर। ये रही अड्डा247 की वेबसाइट। जैसे ही आप इस वेबसाइट पर जाओगे, लार्जेस्ट वर्नाकुलर प्लेटफॉर्म यहाँ पर पहुंचोगे। इस पर पहुंचोगे बेटा आपको जाना है डायरेक्टली ऑल कोर्सेज पे। ऑल कोर्सेज खुल गया, इसमें जाओगे एग्रीकल्चर पे जाओगे, एग्रीकल्चर पे गए, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको डायरेक्टली जाना है। एग्रीकल्चर पे जाने के बाद आ, आपके ibps AFO के बैच पे, ये रहा बेटा आपका ibps AFO का बैच, जिसमें आपको प्री और मेंस दोनों की क्लासेस मिल जाएंगी। और ये आपका, इसमें आपको क्या करना है बेटा, बाई नाउ पर जाना है। बाई नाउ पे जाने के बाद आप Y447A coupon code apply करोगे तो इसमें आपको सा-, इसमें आपको, अ, ओनली 3000 में ये बैच अवेलेबल हो जाएगा, जिससे आप इस बैच में अपना, इस बैच में इनरोल करके अपनी तैयारी कर सकते हो, ठीक है। अ, न्यू बैच कब स्टार्ट होगा बेटा? ये न्यू बैच तो अभी स्टार्ट हुआ है नाइन्थ ऑफ जून को ibps AFO का, तो इस बैच में आप अपना तैयारी कर सकते हो, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। आज क्या आई थिंक आज फोर्टीन, फिफ्टीन है ना, तो बेटा अभी नाइन, नाइन्थ से स्टार्ट हुआ है और अभी सुधांशु सर की क्लास स्टार्ट हुई है, जल्दी ही बाकी फैकल्टीज की क्लास भी स्टार्ट हो जाएगी। तो जिन बच्चों को इनरोल करना है बेटा आप इस बैच में इनरोल कर सकते हो, ठीक है। लेट्स मीट इन मंथन बैच, हम कह रहे हैं लेट्स मीट इन मंथन बैच, बिल्कुल बेटा इसके बाद सर की भी क्लास है ना। तो चलो बच्चों आज की क्लास यहीं पर कंप्लीट करते हैं। जो मेरे पेड के स्टूडेंट्स हैं बेटा, आज मेरी डेली की क्लास जुनून की 2 से 3 बजे होती है, तो आपको डेली 2 से 3 बजे जुनून क्लास में आना है, ठीक है। तो चलो बच्चों नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं कल, यानी कि 2 से 3 बजे जुनून क्लास में। अपना ख्याल रखिएगा, bye bye, thank you, have a nice day.